Hello students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Princewood Education में आज का हमारा टॉपिक है पदार्थ, विज्ञान, प्रयोक्षाला, व्यवस्ता और महत्व फर्स कोशर है प्रयोक्षाला विधी क्या है? तो यह विधी बालकों में व्यग्यानिक छम्ता उत्पन्र करती है जो व्यवस्ता विधी है वह बालकों में व्यग्यानिक छम्ता को उत्पन्र करती है Second point है इस प्रणाली में अधिकतर बालक सक्री होते है इस प्रणाली भी क्या होता है? अधिकतर बालक सक्री हो रहते है क्योंकि यहां वीदी जो होती है वो बालकों में व्यग्यानिक छमता को उत्पने करती है नेक्स्ट है विद्यार्थी स्वयम प्रयोग करता है जहां क्या होता है कि विद्यार्थी स्वयम प्रयोग करके समी कारे करता है तो हां बालक क्या होता है सक्री होता है ठीक है इसलिए उनका द्रश्टिकोड कैसा हो जाता है उनका द्रश्टिकोड होता है वो विज्ञानिक हो जाता है Next point है प्रयोग शाला का नियोजन के बारे में बताईए तो सन 1964 में भारत सरकार द्वारा मांधमिक विध्यालियों में विज्ञान सिक्षण हेतु Committee on Plan Project नाबक समीती का गठन किया गया इस पॉइंट को बहुत अच्छे से देख ले Committee on Plan Project सन 1964 में प्रयोक्षाला कप नियोजन कप किया गया सन 1964 में पहला पॉइंट क्या है सन 1964 दूसरा पॉइंट क्या है कि भारत सरकार द्वारा किया गया मादमिक विद्यालों में विज्ञान सिक्षण हेतु किया गया और तीसरा पॉइंट है कौन सी समीती का गठन किया गया Committee on Plan Project क्या है Committee on Plan Project 1964 में भारत सरकार दे मादमिक विद्यालों में विज्ञान सिक्षण हेतु इस कमीटी का गठन किया तो पहला point हम नहीं क्या पड़ा, बहुत important है कि committee on plan project समीती का गठन किया गया, किसलिए गठन किया गया, मातविक विद्यालों में विज्ञान सिक्षर हेतु गठन किया, किस ने गठन किया, भारत सरकार ने गठन किया, और कम किया 1964 में एही कोशन असर आ रहे है, पहला है, committee on plan project नाबक समीती कब गठीद की गठन', 1964 में मीटी ओन plan project समीती का गठन, किसके द्वारा किया गया था, तो जो committee on plan project समीती थी, उसका गठन, भारत सरकार द्वारा किया गया था नेक्स कोईशन है प्रात्मिक उपचार बॉक्स के उपर किसका चिन अंकित होना चाहिए? तो जो प्रात्मिक उपचार बॉक्स होता है उसके उपर किसका चिन अंकित होना चाहिए? रेड क्रॉस रेड क्रॉस का नेक्स कोश्चन है प्रतेक प्रयोक्षाला में कौन कौन होना चाहिए तो प्रयोक्षाला सहायक होना चाहिए प्रयोक्षाला कर्मिचारी होना चाहिए और स्टोर कीपर होना चाहिए कौन कौन प्रयोक्षाला सहायक प्रयोक्षाला कर्विचारी और स्टोर कीपर नेक्स कोशन है अमलिस से घाव होने पर किसका घोल लगाना चाहिए तो जब अमलिस से घाव हो जाए तो किसका घोल लगाना चाहिए सोडियम बाई कार्वोनेट का सोडियम बाई कार्वोनेट का एन एच सीओ ध्री जो होता है उसका घोल लगाना चाहिए नेक्स कोशन है अबल से घाव होने पर तेल किसका यूज करना चाहिए तो जो अबल से घाव हो जाए तो तेल नारियल का यूज करना चाहिए नारियल का, next question है माधिमिक विद्यालेों में विज्ञाद सिक्षड हे तु किस समीदी का गठन किया गय था committee on plan project का ये आपको धाद रखना पढ़ेगा plan project क्या है committee on plan project का गठन किया गय था 1964 में विज्ञाद सिक्षड हे तु किया गय था और भारस सरकार ने किया था Next question है प्रात्मिक उप्चार बॉक्स में क्या होना चाहिए क्या होना चाहिए छोटी बड़ी पटियां होनी चाहिए किटाडू रहित बरहम होना चाहिए और जोडने वाला प्लास्टर होना चाहिए Next question है कौन से सुझाओ, कमिटी और प्लान प्रोजक्ट समीट द्वारा दिये गए है तो आईए पढ़ लेते हैं पहला है प्रती छात्र तीस वर्ग फुट इस्थान का निर्धारन दूसरा है एट इंटू फोर आकार की प्रदेशन बेच तीसरा है स्टोर रूम की स्थापना और चौता पॉइंट है सामान विज्ञान की प्रयोक्षाला का गठन किया जाए ठीक है पहला पॉइंट हमने पढ़ा तीस वर्ग फुट इस्थान का निर्धारन किया जाए एक एट टू फोर आकार की प्रदेशन बेच का प्रयोक किया जाए स्टोर रूम की स्थापना की जाए और समान विज्ञान की प्रयोक्षाला का गठन किया जाए समान बहुत तिक विज्ञान प्रयोक्षाला के लिए कौन सी समागरी आवश्यक है पहली है आवशक्ता नुसार मेजे, दूसरा है ब्लैकपोर्ट, तीसरा है अल्मारिया, ठीक है? नेक्स कोशन है विज्ञान को सीखना विज्ञान को करना है या किसने कहा है डॉक्टर कोठाणी ने कहा है कि विज्ञान को सीखना ही विज्ञान को करना है डॉक्टर कोठाणी ने कहा है नेक्स कोशन है कौन सा विज्ञान प्रयोक्षाला का स्वरूप है तो पहला है व्याख्यान कक्ष और दूसरा है सर्व उद्देश क्या है व्याख्यान कक्ष और दूसरा है सर्व उद्देश जो है विज्ञान प्रयोक्षाला का स्वरूप है नेक्स कोशन है पदार्थ विज्ञान में प्रायोगिक कार का क्या महत्तु है तो बालक में समाजिकता आती है इससे दूसरा क्या है तरक शक्ति का विकास होता है तीसरा है बालक करके सीखने पर कार करता है करके सीखो सिधान पर कार करता है पहला कहता बालक में समाजिकता आत तो इस तरह से आज का हमारा टॉपिक पदार्थ विज्ञान प्रयोक्षाला व्यवस्ता और महत्व आज यही पर कंप्लीट हुआ बीएट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं बीएट की पीडियेफ के लिए आप हमसे टलीग्राम या वाट्सप ग्रूप में जूर सकते हैं टलीग्राम लिंक और हमारा वाट्सप नमबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है थन्यवाद मिलते हैं अपनी नेक्स क्लास में